Welcome back friends, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel healing pearls 777 में। आज के दिन हम करेंगे एक सुपर डिटेल रीडिंग। हम देखेंगे कि आपके जो Future Spouse होंगे वो किस तरह के होंगे, उनसे आपकी मीटिंग किस तरह से होगी, उनका क्या नेचर हो सकता है, क्या जोडिक साइन हो सकते हैं, किस तरह का उनके कैरियर की अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती है और स्पिरिचुअलिटी में वो कैसे होंगे। साथ ही साथ देखेंगे कि आफ्टर मैरिज आपकी लाइफ किस तरह की रहने वाली है। इनकी संभावनाओं के बारे में गौर करेंगे कि क्या-क्या ऑप्शंस आपके लिए हो सकते हैं, क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ आपके लिए हो सकती हैं। ये डिटेल रीडिंग रहेगी। और आपने के सामने यहाँ पे तीन कार्ड रखे हैं, आपने वैसे अभी तक चुन ही लिए होंगे, अगर नहीं चुने हैं तो आप वीडियो पॉज करके इत्मीनान से ध्यान लगा के इनमें से कोई भी एक कार्ड चुन लीजिए। अगर आपको ये लग रहा है कि आप ये देखना चाह रही हैं लेकिन आपने ये चुना है और इससे आप सेटिस्फाइड नहीं हैं, तो हो सकता है कि आपकी रीडिंग इसमें ना होकर दूसरे में हो। और अगर आपको आपकी रीडिंग के दौरान कोई और पाइल सजेस्ट किया जाता है, क्योंकि कई बार बहुत ना सिमिलर वाइब्स होती हैं किसी किसी पाइल की, तो कभी-कभी वो रीडिंग्स उसमें ना आपके लिए उसमें भी रीडिंग होती है। तो अगर आपको कोई पाइल सजेस्ट किया जाता है तो आपको एक बार वो ज़रूर देखना चाहिए, क्यों-, क्योंकि कई बार मैसेजेस उसमें भी होते हैं। तो उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप मेरे वीडियोस देखते हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक सब्सक्राइब तो बनता ही है। और अगर आप मुझसे पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं तो उसके लिए प्रीपेड सेशन के लिए फॉर्म दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। आपसे आपकी मेल पे कांटेक्ट कर लिया जाएगा। आप चाहें तो मुझे रीडिंग के लिए इंस्टाग्राम पर भी डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक भी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप चाहें तो इंस्टाग्राम के अकाउंट को फॉलो भी कर सकते हैं। मुझे तो बहुत अच्छा लगेगा, अगर आपको अच्छा लगे तो आप भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो आइए देर ना करते हुए स्टार्ट कर लेते हैं साइंस के साथ में। देख लेते हैं आप लोगों के लिए इस कार्ड के द्वारा क्या मैसेजेस आ रहे हैं। Welcome card one, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो जिन लोगों ने भी साइंस के कार्ड को चुना है, आइए देख लेते हैं आप लोगों के Future Spouse के साथ आप लोगों की मीटिंग किस तरह की होने वाली है, किस तरह की एनर्जीज रहने वाली हैं आपकी, और किस तरह की आप लोगों की लाइफ में ये अपॉर्चुनिटीज़ किस तरह से आएगी। तो आइए देखते हैं क्या मैसेजेस आते हैं आपके लिए। बहुत खूबसूरत कार्ड है, पहला ही कार्ड इतना शानदार आया है तो आगे क्या कहें, बहुत ही खूबसूरत कार्ड है। एस ऑफ पेंटाकल्स का कार्ड है। तो बिल्कुल आपके Future Spouse के लिए के साथ में आपकी जो मीटिंग हो सकती है वो आपकी कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ में हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे जितने भी कार्ड ये हैं ये एक कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ की बात करते हैं। मे बी जब आप अपने कहीं कैरियर से दुखी होंगे, चीज़ों को चेंज करना चाहते होंगे या उसमें एक बदलाव लाना चाहते होंगे, तो बिल्कुल देखिए मैं आपसे कह रही थी ना, कुछ ना कुछ ऐसा होगा। और सारे कार्ड्स में लास्ट में आ गया टू ऑफ कप्स। ये बात करता है आप लोगों की पार्टनरशिप की। बहुत ही खूबसूरत एनर्जी है आपके पाइल की। यहाँ पे जो आपके कार्ड बता रहे हैं कि आपकी मीटिंग किस तरह से होगी, यहाँ पे आपकी मीटिंग होने वाली है किसी कुछ इस तरह से कि आप अपने पार्टनर के साथ में जब आपका आपकी लाइफ में कोई कैरियर में आपके चेंज आएगा, जब कुछ इस तरह की चीज़ें होंगी जिसमें एक बदलाव आपको लाना होगा, तो आप इस तरह का हो सकता है ऑफिस ज्वाइन करें, हो सकता है कि आप ऐसे किसी बिजनेस को ज्वाइन करें, हो सकता है कि आप ऐसी किसी ऑनलाइन चीज़ों को ज्वाइन करें, या आप कुछ भी ऐसा करें जिसमें आपका कैरियर चेंज हो रहा होगा, आपके फाइनेंसेस की चीज़ें जहाँ से जुड़ी होंगी वहीं से ये बदलाव आने वाला है। आपके पार्टनर के साथ आपकी एक पार्टनरशिप भी हो सकती है। ये आपको मिलेंगे आपके ऑफिशियल साइड में, यानी कि आपके ऑफिशियल वर्क की साइड में।
तो ये ये मेल है या फीमेल, ये कोई मैटर नहीं करता है, आप मेल हैं या फीमेल इस रीडिंग को अगर देख रही हैं तो बिल्कुल आपके पार्टनर आपको मिलेंगे ऐसे समय में जब आप अपने कैरियर को लेकर आगे ग्रोथ कर रहे होंगे या लगातार आप अपने आप पे काम कर रहे होंगे, अपनी चीज़ों में एक लाइफ में बैलेंस ला रहे होंगे। क्योंकि यहाँ पे जिस तरह की चीज़ें हैं वो आपकी लाइफ में एक बैलेंस लाने की बात करती हैं। डेफिनेटली आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसी पेन की चीज़ या तो हो चुकी है या फिर होने वाली है जिससे ना आप उसमें एक बड़ा बदलाव लाने की सोचेंगी, लेकिन ये बदलाव आपके लिए बहुत शुभ होगा और बहुत अच्छा होगा। जिन लोगों के लिए ये कैरियर की बात नहीं है तो भी आपकी लाइफ में वैसे ये आपके फाइनेंसेस और कैरियर की बात ही करता है। आपके पार्टनर आपको जब भी मिलेंगे वो आपके फाइनेंसेस की फील्ड में, आपके कैरियर की फील्ड में, चाहे आप जॉब करते हो, बिजनेस करते हो, कहीं ट्यूशन पढ़ाते हो, यानी कि आप टीचर हो या कोई भी ऐसा आप काम करते हो, आपके पार्टनर आपको ऐसी जगह पे मिलने वाले हैं। मे भी हो सकता है वो आपसे सीनियर हों, अथॉरिटी के अंदर हों, चीज़ों को हो सकता है वो आपको बैलेंस करने के लिए प्रेरित करें, आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करें और आपकी फाइनेंसेस की देखरेख भी वो करें। क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि जब आप उनके, हो सकता है आप उनके फर्म में काम करें, हो सकता है आप उनके अंडर करें। यहाँ पे इस तरह का मैसेज तो नहीं है, लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग जो एक वो आ रहा है ना कि जैसे सीए होते हैं कि आप हो सकता है सीए हो या आप इस तरह की किसी चीज़ की तैयारी कर रहे हों, तो हो सकता है आप कोई ऐसी फॉर्म ज्वाइन करें जिसमें कि वो आपके सीनियर हो या वहाँ पे काम करते हों, लेकिन जो भी होंगे होंगे आपके सीनियर ही। क्योंकि यहाँ पे बहुत क्लियर है आपके लिए, क्योंकि ये जो एनर्जीज है ना ये एक बैलेंस की बात करते हैं और आप भी एक अच्छी पोस्ट पे ही काम करेंगे, यानी कि जहाँ पे भी आप जाएंगे वहाँ पे एक अच्छी पोस्ट पे आप काम करने वाले हैं और आपकी कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ भी बहुत लाइफ में स्ट्रांगली चेंज होने वाली हैं। एक बिग चेंज आपकी लाइफ में आने वाला है। ये आपके लिए ना डिवाइन अपॉर्चुनिटी की बात कर रहे हैं कार्ड, ये क्लियरली आपको बता रहे हैं कि आपकी लाइफ में कोई ऐसा चेंज आएगा जिससे कि आपकी लाइफ में वो रास्ता आपके पार्टनर की तरफ भी जाएगा। और ऐसा भी हो सकता है कि आप इनके अंडर अगर काम नहीं कर रहे हों तो ये आपसे उसी ऑफिस में मिले, उसी उसी जगह पे मिले जहाँ पे आपके फाइनेंसेस और कैरियर की चीज़ें हों। हो सकता है कि आपके वहाँ पे ये मिलने के लिए आते हों, अपने किसी काम के सिलसिले में आते हों, चीज़ों में आते हों, लेकिन ये एक अथॉरिटी वाले पर्सन हैं। ये वो लोग, वो एम्प्लॉय नहीं होंगे, ये ऐसे होंगे जिनकी एक पर्सनैलिटी में ना एक अलग निखार होगा, इनका व्यक्तित्व बहुत प्रभावी होगा और ये ना एक्शंस लेने में विश्वास करते होंगे। तो देखिएगा ज़रूर, ये तो थी आपकी कि आप किस तरह से मिलेंगे। आइए देखते हैं कि आगे किस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ और हो सकती हैं आपके लिए। हो सकता है कि ये ना अगर ये मिलने के लिए आए आपके पार्टनर, तो ये हो सकता है कि एक सिटी से दूसरी सिटी में ट्रैवल करते हुए आपकी तरफ में आए। इस तरह की एनर्जीज भी यहाँ पे हैं। तो आइए देख लेते हैं कि इनका नेचर किस तरह का होगा, किस तरह के स्वभाव के आपके पार्टनर होने वाले हैं। यहाँ पे क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है पहला, दूसरा कार्ड है आपके लिए यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड्स का, किंग ऑफ कप्स का कार्ड है, बहुत ही खूबसूरत एनर्जी है, बहुत ही खूबसूरत एनर्जी है। किंग और क्वीन दोनों ही अपीयर हैं, बहुत ही ना बैलेंस आप लोगों का रिलेशन जो होगा ना, सोलमेट रिलेशनशिप है आप लोगों का। सोलमेट रिलेशनशिप भी हो सकता है और कई मामलों में ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप भी हो सकता है, क्योंकि ये किंग और क्वीन दोनों ही अपीयर हैं, यानी कि यिन यिन और यांग दोनों ही अपीयर हैं, शिव और शक्ति दोनों ही अपीयर हैं यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे आ गई हैं क्वीन ऑफ पेंटाकल्स भी। तो देखिए यहाँ पे जो आपके पार्टनर का नेचर होगा ना, ये थोड़े से फ्लर्टी किस्म के हो सकते हैं। ऐसा हो सकता है कि फ्लर्टी हों, चीटर नहीं है, फ्लर्टी हैं। हो सकता है कि चीज़ों में इनको मजाक करने का या लोगों से, लोगों के साथ में हंसने बोलने का इनको शौक हो। ये थोड़े ना कलात्मक टाइप के इंसान होंगे, यानी कि कला प्रेमी हो सकते हैं। ये फीमेल भी हो सकती हैं, अगर आप मेल हैं और देख रहे हैं तो ये फीमेल पार्टनर आपके लिए हो सकती हैं। फीमेल जो आपके लिए होंगी पार्टनर बहुत ही स्टेबल, स्टेबल पर्सनैलिटी की होंगी, बहुत ही आपके मेल पार्टनर होंगे या फीमेल, कोई मैटर नहीं करता है। आप जो भी देख रही हैं आपके लिए यही है कि आपके जो पार्टनर होंगे इमोशनली बहुत ही ज़्यादा बैलेंस्ड होंगे, सब लोगों से बहुत प्यार करते होंगे, चाहे वो अपने हों या पराए। इनको पता होगा कि इनको कैसे व्यवहार करना है, किस तरह की बातें करना है। आपके पार्टनर की जो सबसे बड़ी यहाँ कमी रहेगी वो ये है कि अपनी बातों को बातों को ना ये क्लियरली कह नहीं पाएंगे। थोड़े से फ्लर्टी हो सकते हैं कि हंसी मजाक करते हों, चीटर नहीं होंगे, लेकिन अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में ये चीटिंग आपसे कर सकते हैं, यानी कि जो इनके मन में होगा आपको हर्ट ना करे इसलिए शायद ये आपको ना कहें। हो सकता है आपकी फीमेल पार्टनर भी ऐसी हों जो कि आपको वो बातें ना कहें जिससे कि आपको हर्ट करे या फिर आप परेशान हो जाएं। इस तरह की बातें अपने दिल में रख सकते हैं, लेकिन ये ऐसे नहीं है जो आपसे चीटिंग करेंगे। पहले ही इनके मन में कुछ इस तरह के बाहर चल रहे हैं जिससे कि ना दुखी हैं, इसलिए शायद अपने दुख से दुखी होकर इन्होंने ना जीवन में सीख लिया है कि उन चीज़ों से आगे बढ़ जाना चाहिए जो चीज़ें ना जीवन में दुख देती हैं। हो सकता है इनका एक ब्रेकअप भी हो चुका हो। अगर ये ब्रेकअप इनका हो भी चुका है तो बहुत अच्छे के लिए हुआ है, आपके लिए भी और इनके लिए भी, क्योंकि वो पार्टनर इनको डिज़र्व नहीं करता था और आप इनको डिज़र्व करते हैं। तो इस बात को बिल्कुल तूल देने की ज़रूरत नहीं है कि ब्रेकअप आजकल नॉर्मल बात है, रिलेशनशिप आजकल नॉर्मल बात है। तो अपने माइंड को थोड़ा सा यहाँ आपको ब्रॉड करने की नीड है। लेकिन जिस भी आपको बल्कि उस पार्टनर का ना थैंकफुल होना चाहिए कि आपकी लाइफ में एक ऐसा पार्टनर आएगा जिसे पता होगा कि एक्चुअली में ना रिलेशनशिप की वैल्यू क्या होती है। यहाँ पे पेज ऑफ कप्स का कार्ड इनके कलात्मक साइड के बारे में बात बता रहा है और बहुत क्लियरली बता रहा है कि बहुत ना एक जैसे होता है ना कला प्रेमी होते हैं, बहुत ज़्यादा आर्ट आर्ट की चीज़ों में, म्यूज़िक में अपनी चीज़ों को, हो सकता है इन्हें पोएट्री लिखने का शौक हो, हो सकता है कोई जर्नलिंग करने का शौक हो, हो सकता है पेंटिंग बहुत अच्छी करते हो, हो सकता है कोई गिटार या इस तरह के कोई इंस्ट्रूमेंट्स इक्विपमेंट्स ये बहुत अच्छे से बजाते हों। अपनी बातों को ना कहने का इनका तरीका बहुत अलग होगा। आपको इन जब ये हो सकता है कि ना आपकी देखिए यहाँ पे जिस तरह की एनर्जीज हैं ये लव मैरिज की बात कर रही हैं, आपकी लव मैरिज यहाँ पे मुझे दिखाई दे रही है कि आपकी लव मैरिज हो सकती है या आपको सामने से यही आपको प्रपोज करने वाले हैं मैरिज के लिए, और ये आपसे आपको बहुत ही ना पूरे इमोशनल जो इमोशंस होते हैं, पूरे इमोशंस अपने ना दिल के आपके समझ लीजिए अपने दिल के इमोशंस अपने हाथों में रखकर आपको कहेंगे कि प्लीज़ इसे एक्सेप्ट कर लो, और आप कर भी लेंगे क्योंकि आपकी एनर्जीज भी तब तक काफ़ी बैलेंस्ड हो जाएंगी। आप भी अपनी लाइफ में करियर के दौर में एक ऐसी उड़ान भरने वाले हैं जो कि ना आपकी लाइफ में भी एक स्टेबिलिटी लेके आएगी। साथ ही साथ उस वक्त में आप भी यही चाहेंगे कि आप आप सेटल हो जाएँ और आपके पार्टनर तो ऑलरेडी सेटल्ड होंगे ही होंगे। कभी भी अगर आपके पार्टनर लाइफ में या इन फ्यूचर ऐसा करें कि ये अपनी दिल की बातें आपसे नहीं कह पाएँ या फिर कहने में इनको वक्त लगे, तो आपको ना इस बात को लेकर परेशान नहीं होना है, क्योंकि आपके जो पार्टनर है ना, चाहे ये मेल होंगी या फीमेल होंगी, ये ना बहुत इस तरह के आपके पार्टनर अच्छे होंगे कि ना ये सबके दिल का ख्याल रखेंगे। तो इस बात को लेके कभी इरिटेट नहीं होइएगा कि आप इस इंसान से प्यार से बात करते हैं या आप उसका भी भला सोचते हैं। ये चीज़ आप इनका नेचर चेंज करने पे आप इनको मजबूर करेंगे तो वो नहीं हो पाएगा, क्योंकि फिर ना ये अपने दिल की बातें अपने दिल में रखने ले, रखने लग जाएंगे और उस चीज़ों से आपके इस व्यवहार से ये सिर्फ हर्ट ही हो सकते हैं, ये खुश नहीं होंगे। तो कुछ इस तरह का नेचर रहेगा आपके पार्टनर का, और ये बहुत ही खूबसूरत और अच्छी बात है कि ये इनका नेचर इस तरह का है, क्योंकि ऐसे नेचर्स भी बहुत कम लोगों के मिलते हैं, बहुत कम लोगों के ऐसे नेचर होते हैं। तो आइए देख लेते हैं कि इनके जोडिएक साइन क्या हो सकते हैं। The world का कार्ड है यहाँ पे और नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। तो, तो ये नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, तो ये एयर साइन का कार्ड है, तो जेमिनाई, लिब्रा और एक्वेरियस हो सकते हैं। The world का कार्ड है तो लियो, टॉरस, एक्वेरियस और स्कॉर्पियो की एनर्जी को बताता है। तो बिल्कुल इस तरह की आपके पार्टनर हो सकते हैं कि इनका जोडिएक साइन ये हो। आपका भी हो सकता है कि सिमिलर हो। आप लोग मुझे यिन यांग की और सोलमेट वाली एनर्जी में बहुत ज़्यादा नजर आ रहे हैं। हो सकता है कि आपका और आपके पार्टनर का जोडिएक साइन भी सेम हो। हो सकता है सनमून, इनका सनमून राइजिंग से भी हो सकता है, इनके बर्थ मंथ से भी हो सकता है, इनकी मतलब डेट ऑफ बर्थ से भी हो सकता है। तो ये साइन इनके हो सकते हैं इस तरह की चीज़ों में। आइए देख लेते हैं इनके कैरियर में किस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ रहने वाली हैं या किस तरह का इनका कैरियर हो सकता है। यहाँ पे the fool का कार्ड है, बहुत खूबसूरत कार्ड की एनर्जी है। फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है यहाँ पे, एट ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे, सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे। तो इमोशनल तो बहुत हैं आपके पार्टनर, इसलिए आपको इनके इमोशंस के साथ में थोड़ा सा ना कॉपरेट करना ही होगा और आपको कोशिश यही करनी चाहिए कि इन फ्यूचर कभी भी यानी कि आपके पार्टनर, अ, कुछ इस तरह की एनर्जीज में है कि ना, अम, दिल बहुत जल्दी दुख जाएगा, बहुत ही ना सॉफ्ट एनर्जीज होंगी इनकी, यानी कि ऊपर से बेशक भले ही ना ये आपको कड़क दिखते हों, लेकिन अंदर से इनका दिल हमेशा नरम ही रहेगा। तो जिस तरह की एनर्जी है, थोड़ा रिस्क, रिस्क टेकिंग टाइप वाले पर्सन हैं, इनकी बहुत जल्दी रिस्क ले लेते हैं अपने कैरियर में। हो सकता है इन्होंने एक से ज़्यादा बार अपने कैरियर चेंज किए हों। बेसिकली ये हो सकता है कोई जॉब करते हों, इसमें इनका मन ना लगे या इनका ना जो मन है वो बहुत जल्दी खिन हो जाता होगा, परेशान हो जाते होंगे। रिसर्चर हो सकते हैं किसी टाइप के, क्योंकि the fool की एनर्जी यहाँ पे यही बता रही है कि नई नई चीज़ों को जानने का, नए नए कामों को करने का इनको बहुत शौक है। हो सकता है कि या तो जॉब बहुत जल्दी अपनी चेंज इन्होंने एक दो बार करी हो। और ये भी हो सकता है कि बिजनेस के नए नए आइडियाज़ भी ये बार बार ना रिसर्च करते रहते हों या चीज़ों में करने के लिए सोचते रहते हों। कुछ लोगों के लिए ये भी रहेगा कि इनके पास कुछ ऐसे बिजनेस वगैरह होंगे जिसमें ये अपने नए नए आइडियाज़ लगाते होंगे। पारिवारिक बिजनेस इनका कोई ऐसा हो सकता है जिसमें ये अपने नए नए आइडियाज़ लगाने की बिल्कुल कोशिश करते होंगे। साथ ही साथ इनके लिए ना कुछ इस तरह की बातें, इनके हाथ जो हैं वो थोड़े से बंधे हुए हैं, यानी कि ऐसा भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि पैसों के मामले में बहुत ज़्यादा हाथ इनका जो भी इन्होंने ट्राई किया है अपनी लाइफ में उसमें ना बहुत ज़्यादा खुला हुआ नहीं रहा है। यानी कि इस टाइम भी ऐसा हो सकता है कि अपनी लाइफ को सेटल करने के दौर में चल रहे हों। इनको अपने कामों में, अपने कैरियर में अपनी इंट्यूशंस की सुननी चाहिए, ना कि ना कि ना अपने मन की करनी चाहिए। अगर ये अपनी इंट्यूशंस की सुनते हैं, अगर अपने अपने ना मन को बचाकर संभाल के रखते हैं तो ये इमोशनली हर्ट होने से बचेंगे। यहाँ पे इस तरह की, यहाँ पे ना जो नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, सबसे पहले तो ये कार्मिक कार्ड है। कुछ ना लोगों के शायद ज़्यादा भला करने में इनके इनका कुछ ना कुछ ऐसा नुकसान हुआ है जो किसी ने इनके साथ या तो चीटिंग की है या धोखा किया है या इनके ना भल मनसाहत का फ़ायदा उठाया है। एक भले दिल के इंसान होंगे ये, मेल हैं या फीमेल ये मैटर नहीं करता, लेकिन ये एक ऐसे इंसान हैं जो परिवार को मान्यता देते हैं, जो अपने कैरियर को सेटल करने की सोचते हैं। हालांकि ये रिस्क लेते हैं, लेकिन फिर भी ये अपनी लाइफ में एक ना अपने ग्राउंड पर बहुत ज़्यादा पक्के हैं। इनकी इनकी लाइफ में कुछ इस तरह की हालात रहे हैं कि इन्होंने अपनी चीज़ों को बैलेंस करना सीख लिया है अपने, चाहे वो इनका बिजनेस हो चाहे इनका कोई काम हो, कुछ ऐसी चीज़ें हैं इनकी जिसमें इन्होंने एक चौकन्ना रहना सीख लिया है, जिन चीज़ों ने भी इनको नुकसान दिया है। इनके लिए कोई ये बिजनेस हो सकता है, हो सकता है कोई नई जॉब हो। कुछ लोगों के लिए ये भी होगा कि इन, इन्होंने ना अपने परिवार से अलग होकर यानी कि शहर से बाहर जाकर भी नौकरी करी हो और या फिर शहर से बाहर जाकर अपने किसी बिजनेस को किया हो या अपने काम को बढ़ाने की कोशिश की हो। तो कुछ इस तरह की एनर्जीज हैं यहाँ पे। तो आइए देख लेते हैं आप लोगों की मैरिड लाइफ कैसे रहने वाली है इन फ्यूचर में, किस तरह की एनर्जीज हैं यहाँ पे। The hanged man का कार्ड है। देखिए मैं आपसे कह ही रही हूँ कि ना आपके जो पार्टनर होंगे ना उनकी उनके दिल को बहुत ज़्यादा समझना और संभलना ज़रूरी है। और आपके पार्टनर लगातार काम करते रहेंगे अपने परिवार को ना सही रखने के लिए, अपने परिवार को खुशियाँ देने के लिए। और देखिए यहाँ पे मैं आपसे ये बात कहूँगी, बहुत ही ना जिस तरह की एनर्जीज हैं, बहुत ही एक ऐसे इंसान की एनर्जी है जो कि ना अपने कर्मों से अपने भाग्य को बनाते हैं। और हमेशा ऐसे इंसान की एनर्जी को ना, मैं हमेशा इस बात को मानती हूँ कि ऐसे इंसान की एनर्जी को हमेशा ना अप्रिशिएट करना चाहिए। जो लोग अपने ना भाग्य, अपना जो भाग्य है वो अपने कर्मों से बनाते हैं, वो किसी और पर डिपेंडेंट नहीं होते। बहुत सारी जिम्मेदारियाँ हैं आपके पार्टनर के ऊपर। तो देखिए अगर ना यहाँ पे हो सकता है कि शुरुआत के टाइम में आपको नए माहौल में एडजस्ट करने में दिक्कत हो या फिर आपको लगे कि ये चीज़ें किस तरह से हो रही हैं या इस तरह से नहीं होनी चाहिए, ऐसा यहाँ पे कुछ हो सकता है। लेकिन यहाँ पे आप अपनी लाइफ की एक नई शुरुआत करेंगे, जो दिलों पे बोझ होंगे उनको उतारने की वो भी कोशिश करेंगे और आपको भी उतरवाने की उनकी पूरी कोशिश करनी चाहिए। यानी कि एक ना मिला जुला आप लोगों का रिलेशन रहेगा कि जित यहाँ पे ना टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी और टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी ये बता रही है कि थोड़ा टाइम आपको बीच में स्ट्रगल रह सकता है स्टार्टिंग के अंदर चीज़ों में एडजस्ट करने में, हो सकता है कि परिवार के अंदर एडजस्ट करने में, हो सकता है कि एकदम नया माहौल मिलने में, लेकिन उसके बाद जो भी चीज़ें होंगी एस ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी बता रही है कि आपकी लाइफ एक स्मूथ सेल की तरफ जाएगी शुरुआती दौर में बिल्कुल, क्योंकि आप, आप लोगों के लिए ना ये एक ऐसी चीज़ें रहेंगी। आप में से कुछ लोगों के लिए ये इसलिए भी है क्योंकि आप लव मैरिज करेंगे। जब आप लव मैरिज करेंगे तो डेफिनेटली आपके लिए चीज़ें चेंज होंगी, आपका माहौल बदलेगा, आपकी जगह बदलेगी, आपके रीति रिवाज बदलेंगे, आपके सोने उठने का तरीका बदलेगा, आपके खाने पीने का तरीका बदलेगा। तो कभी-कभी जब चीज़ें बदलती हैं उनमें एडजस्ट करने में दिक्कत आती है। यहाँ पे, यहाँ पे जो एनर्जी है ना वो ये बता रही है कि अगर आप स्ट्रगलिंग मोड से बाहर निकल आते हैं तो और अपने उन चीज़ों को ना बोझ नहीं समझेंगे तो आपकी लाइफ ना आगे इन फ्यूचर बहुत अच्छी रहेगी, क्योंकि आपके जो पार्टनर रहेंगे ना वो कुछ इस तरह के पार्टनर हैं, वो इस तरह के पार्टनर नहीं हैं जिसने आज रिश्ता बनाया और कल छोड़ दिया। आपके पार्टनर इस तरह के पार्टनर हैं जिन्होंने रिश्ता बनाया और उस पर काम किया। आपके पार्टनर गिव अप करने वाले इंसानों में नहीं रहेंगे, वो इस तरह के रहेंगे, चाहे वो मेल हो या फीमेल, जो अपने परिवार को जोड़ने में, अपने परिवार को साथ लेके चलने में और अपने रिश्तों को सही करके आगे बढ़ाने में ना विश्वास रखते हैं। हो सकता है चाहे आप मेल हैं या फीमेल, आपको लगे आपके सर पे जिम्मेदारियां आ गई हैं, लेकिन ये जिम्मेदारियां वाले, वाला जो बोझ है ना बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा अगर आप चीज़ों को ना देखने के नज़रिए को चेंज कर दें, क्योंकि आपके पार्टनर यहाँ विलिंग है अपने रिलेशनशिप को, अपने परिवार को, अपने घर के माहौल को सही रखने के लिए। तो आपको भी वही करना चाहिए। अगर आप ऐसा करने में कामयाब हो जाएंगे तो आपकी ना लाइफ बहुत अच्छी रहेगी और आपको उसमें स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगा। यानी कि स्ट्रगलिंग मोड से अगर आप बचना चाहते हैं तो ये आपको ज़रूर करना पड़ेगा कि जो भी आपका माहौल चेंज होता है उसमें फाइट करने के बजाय ना आप थोड़ा सा एडजस्टमेंट करें। अगर आप एडजस्टमेंट करके चलेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। आइए देख लेते हैं कि आप लोग, आपके जो पार्टनर हैं वो स्पिरिचुअल लेवल पे किस तरह की एनर्जीज में वाइब्रेट करते हैं। यहाँ पे the hermit की एनर्जी, तभी तभी आपके पार्टनर एक ओल्ड सोल हैं आपके पार्टनर, यानी कि बहुत विजडम रखते हैं आपके पार्टनर और इनसे आपका रिलेशन है पास्ट लाइफ का रिलेशन है, ये कार्मिक रिलेशन नहीं है आपका, ये आपका ना पास्ट लाइफ का रिलेशन है, सोलमेट वाला रिलेशन है। और आपके पार्टनर ना बहुत गहन चीज़ों, जैसे गहन अध्ययन करने वाले और चीज़ों को बहुत गहराई से सोचने वाले। आपके पार्टनर भी अपनी स्पिरिचुअल जर्नी पे चल रहे हैं और जिन चीज़ों ने उनको नुकसान दिया है या जिन चीज़ों में ना उनका लॉस हुआ है उससे उन, उन्होंने ना बहुत अच्छे सबक सीखे हैं और उनकी ना एनर्जीज हाई रहती हैं, यानी कि वो ना बिल्कुल अपने पे लगातार काम कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वो कॉन्शियसली इन चीज़ों में एफर्ट डाल रहे हैं, कॉन्शियसली नहीं डाल रहे हैं, लेकिन उनकी जो एनर्जी है ना यहाँ पे एक ओल्ड सोल की एनर्जी है, यानी कि हर्मिट की एनर्जी है। चीज़ों को एनालाइज करते हैं, सच का साथ देते हैं, एक ना सच्चे इंसान आपके लाइफ पार्टनर बनने वाले हैं। आज की तारीख में अगर ऐसा इंसान आपका लाइफ पार्टनर बन, बनता है ना तो आपको ईश्वर को हज़ारों बार धन्यवाद देना चाहिए और उसमें स्ट्रगलिंग मोड ढूंढने के बजाय आपको अपनी लाइफ को ना अच्छा बनाने की कोशिश करनी चाहिए, यानी कि उसमें ना ग्रोथ ढूंढने का एक ग्रोथ करने का अवसर ढूंढना चाहिए कि किस तरीके से इस रिश्ते को और भी बेटर बनाया जा सकता है। स्ट्रगलिंग मोड अक्सर आ जाता है जब ना आप चीज़ों में एडजस्ट नहीं कर पाते, लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी एडजस्ट कर लेंगे तो आपकी लाइफ बहुत अच्छी हो सकती है, क्योंकि ये आपका सोलमेट रिलेशन है। साथ ही साथ ना आपके जो पार्टनर हैं इस तरह की एनर्जीज को कैरी कर रहे हैं कि इनकी लाइफ की एक ना इनकी अवेकनिंग तो इनकी हो चुकी है, यानी कि इनको किसी चीज़ का ज्ञान तो है और इनकी जो कुंडलिनी जागरण है उसकी प्रक्रिया भी स्टार्ट है और ये अपनी उन चीज़ों पर ना आगे बढ़ रही हैं धीरे धीरे करके उस जर्नी की तरफ आगे जा जा ही रही हैं, क्योंकि टू ऑफ कप्स की एनर्जी भी बता रही है ये जो जर्नी ये चल रही है ना, और आप भी जिस जर्नी पे हैं तो बिल्कुल आप लोग इस तरह की जर्नी पे हैं कि आप एक दूसरे से बहुत जल्द, अगर अभी तक मिले नहीं हैं तो बहुत जल्द आप इनसे मिलने वाले हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप मिल तो लिए हो लेकिन आपको इस इसके बारे में ना समझ में नहीं आई हो। तो जो पहला आपका जो कार्ड है यहाँ पे साइंस का, ऑरेकल कार्ड से एक बार देख लेते हैं। तो ये आपको ना, अगर आपको अभी तक ये आपके पार्टनर मिले नहीं हैं और आपको मिल चुके हैं और आप समझे नहीं हैं, तो आपको यूनिवर्स से ये कहना चाहिए, एंजल से कहना चाहिए कि आपको वो साइन दिए जाएँ, यानी कि इस कार्ड के द्वारा आपको साइन दिए गए हैं, यानी कि अगर आप आपके सामने आपके पार्टनर आ चुके हैं तो आपको साइन मिले हैं, कोई ना कोई आपके मन में ऐसी बात आई है कि ये इंसान मेरे लिए हो सकता है, इस इंसान के साथ मेरी एनर्जी अलाइन कर सकती है। और अगर आपको लगता है कि नहीं हुआ है ऐसा, तो आपको यूनिवर्स से प्रेयर करनी चाहिए कि आपको ऐसे साइन दिए जाएँ। लेकिन कैसे साइन दिए जाएँ, हो सकता है कोई गाना आप सुने, हो सकता है आपके मन में कोई इंट्यूशन हो, हो सकता है कि आपसे कहीं कोई कुछ कहे, हो सकता है आपके साथ काम करने वाले आपके कोई लोग कहें ये तुम्हें बहुत पसंद करते हैं। तो इन साइंस को ना इग्नोर नहीं करना है। लेकिन इन साइंस के लिए आपको यूनिवर्स से ये नहीं कहना कि पर्टिकुलर मुझे ये साइन चाहिए। आप इस चीज़ को यूनिवर्स पे छोड़ दीजिएगा कि यूनिवर्स आपको एक्चुअली में क्या साइन देना चाहता है और क्या बताना चाहता है। और भी देख लेते हैं क्या मैसेजेस हैं आपके लिए। चिल्ड्रन आपके लिए बहुत ही खूबसूरत कार्ड है, तो बहुत बहुत अच्छी एनर्जी रहने वाली है, बहुत ही मिरेकल मैनिफेस्टेशन की देखिए एनर्जी है यहाँ पे। चिल्ड्रन का कार्ड है यहाँ पे, मैनिफेस्टेशन का कार्ड है, तो आपकी लाइफ एक हैप्पी लाइफ होने वाली है। बस आपको उस स्ट्रगलिंग मोड में नहीं जाना है, चाहे आप मेल हैं या फीमेल हैं। अगर आप उसमें नहीं जाते हैं तो आपकी लाइफ में ना एक बहुत सुंदर और भरपूर खुशियों वाली जो फैमिली होती है ना उसका है, क्योंकि आप ऐसी लाइफ चाहते हैं और आपके पार्टनर भी ऐसी लाइफ ही मैनिफेस्ट कर रहे हैं। तो ज़रूर देखिएगा कि आपके जो भी पार्टनर आपकी लाइफ में आने वाले हैं उनको आप किस तरह से मैनिफेस्ट कर सकते हैं। अफर्मेशंस पढ़िएगा, साइंस पे ध्यान दीजिएगा, आपको क्या मिल रहा है यूनिवर्स की तरफ से। आपका आने वाला समय बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much, God bless you all. Welcome pile two, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपकी रीडिंग में। तो आइए देख लेते हैं जिन लोगों ने भी मिरेकल के कार्ड को चुना था उन लोगों के पार्टनर की मीटिंग उनके पार्टनर से किस तरह से होने वाली है और कहाँ हो सकती है। टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है यहाँ पे, पहले सारे कार्ड ले लेंगे एक बार, देख लेते हैं कि किस तरह के कार्ड्स आ रहे हैं यहाँ पे। एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है यहाँ पे, टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है यहाँ पे। बहुत खूब, बहुत एक्चुअली खूबसूरत एनर्जी है यहाँ पे। कुछ इस तरह की एनर्जीज यहाँ पे चल रही हैं कि ना एक के बाद एक चीज़ें आपकी लाइफ में ना हो रही हैं और वो भी सिलसिलेवार हो रही हैं। टेन की एनर्जी आई, टेन के बाद वन आया, वन के बाद टू आया। बहुत बहुत ही खूबसूरत एनर्जी है यहाँ पे।
तो देखिए आपके पार्टनर हो सकता है ये आपके ना कोई फ्रेंड हो सकते हैं, आपके कोई क्लोज फ्रेंड हो जो कि आपके दिल की बात जानते हों। आपके पार्टनर इस तरह के भी हो सकते हैं। साथ ही साथ आपके जो भी पार्टनर होंगे ये आपकी लाइफ में एक बहुत बड़े पेन या झटके के बाद आने वाले हैं, जब आप टूटे हुए होंगे, जब आपका दिल टूटा हुआ होगा, ये आपको आएंगे और आपको संभाल लेंगे, और वो भी बहुत अच्छे तरीके से। हो सकता है आपके पार्टनर, आप में से कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपके पार्टनर को आप पहले से जानते हो, बहुत ही अट्रैक्शन आप इनके लिए फील करते हैं, आप इनसे मिल चुके हैं। बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज है मुझे यहाँ पे कि कई मायनों में ना आप इनसे मिल चुके हैं। और अगर आपको अगर आपको लगता है कि आप किसी ऐसे इंसान के प्रति अट्रैक्शन फील करते हैं और आप उससे मिल चुके हैं, तो डेफिनेटली ये वो पर्सन हो सकते हैं कि ये आपके Future Spouse हों। और साथ ही साथ यहाँ पे कुछ इस तरह की एनर्जीज हैं आपके लिए कि ना आप अपनी चीज़ों को बहुत जल्दी ना चेंज करना चाहते हैं। यहाँ पे कुछ इस तरह की एनर्जीज हैं कि आप ना अपनी लाइफ में कुछ चीज़ों को या कुछ जगहों को, अपनी नौकरी को, किसी काम को बदलना चाहते हैं। जैसे ही आप उन चीज़ों को बदलते हैं, हो सकता है आप में से कुछ लोगों का को ऐसा धोखा या चीटिंग मिली हो, या इस तरह की आपकी लाइफ में कोई बहुत बड़ी परेशानी आई हो जिससे आप उस जगह को, उस स्पेस को बदल लेना चाहते हो, उस जगह को चेंज कर लेना चाहते हो। तो जिन लोगों के साथ भी ये बात है, तो अगर आप उन जगहों को चेंज करते हैं, हो सकता है आप कोई यात्रा कर रहे हो, अगर यह पार्टनर ऐसा कोई नहीं है आपकी लाइफ में, तो ऐसे किसी पार्टनर की तरफ आप अट्रैक्ट हो सकते हैं, ऐसा कोई इंसान मिल सकता है। स्पेसिफिकली ये आपको ना ट्रैवल में ज़रूर मिल सकते हैं। अगर ये आपको अब तक नहीं मिले हैं तो ये आपको ना ट्रैवल में मिल सकते हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि उनके कोई बहुत खास दोस्त हों जिसके प्रति वो अट्रैक्शन महसूस कर रहे हो, लेकिन यहाँ पे ट्रैवलिंग की एनर्जी भी बहुत ज़्यादा है। हो सकता है आप इनसे ट्रैवल करते हुए किसी जगह पे मिले। यहाँ पे यहाँ पे वाटर की एनर्जी भी तो हो सकता है कि आपकी कोई कोई ऐसी यात्रा हो रही हो जो पानी के द्वारा हो रही हो, या इधर से उधर जा रहे हो, या फिर आप ऐसी कोई जर्नी करते हो जिसमें आप पानी का रास्ता किसी ना किसी समय आप क्रॉस करते हो। तो कुछ भी अगर ऐसा है तो ये पार्टनर आपको मिल सकते हैं। ये भी ट्रैवलिंग का कार्ड है और ये भी ट्रैवलिंग का कार्ड है। कोई ना कोई यात्रा की बात तो जरूर करता है और ये कार्ड भी ट्रैवलिंग का है। आपके लिए कोई मैसेज भी आ सकता है। हो सकता है कि ना आपको किसी ऐसी सोशल मीडिया वाली जगह पे मिले जहाँ पे आप इस पार्टनर के प्रति ना बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड हो। अट्रैक्शन बहुत अच्छी बात है, लेकिन सही और गलत में आपको अंतर करना आना चाहिए। तो इसलिए जिसके भी प्रति आप अट्रैक्टेड हो, ये मैं एक आपको ऐसे ही बता रही हूँ ये बात कि जिसके भी प्रति आप अट्रैक्टेड हो पहले उसके बारे में सब जान लीजिएगा, क्योंकि ऑनलाइन क्या हो रहा है और क्या नहीं उसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, कौन कितना फेक है और कितना रियल। ये बात तो एक एक ऐसी ही डिस्क्लेमर था, क्योंकि इस चीज़ के बारे में हमेशा बहुत अवेयर रहना चाहिए। आजकल बहुत तरह के धोखे होते हैं, लेकिन ये इंसान आपको जब भी मिलेंगे आप इनके प्रति बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील करेंगे। एक बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन रहने वाला है। स्पेसिफिकली आप इनसे किसी तरह की कोई यात्रा में मिलने वाले हैं और वो यात्रा कुछ ऐसी होगी कि वो आपकी लाइफ की भी एक न्यू जर्नी होगी और जहाँ पर आप जा रहे होंगे उस जगह से भी आपकी एक न्यू जर्नी की स्टार्ट होने वाली है। चाहे आप जॉब बदल रहे हों, चाहे आप किसी पढ़ाई के लिए जा रहे हों, किसी आप हो सकता है किसी फंक्शन के लिए जा रहे हों, लेकिन किसी ना किसी यात्रा के दौरान आप इनसे मिलने वाले हैं। इस तरह की मीटिंग आप लोगों की रहेगी, यानी कि यात्रा के दौरान भी मिल सकते हैं और आपको यात्रा करके आए हों या फिर आपके पार्टनर आप तक यात्रा करके आए। आपके पार्टनर हो सकता है यात्राएं ना ज़्यादा करते हों, अपने काम के सिलसिले में हो सकता है कि यात्राएं ज़्यादा करते हों, या फिर ना इनका ना आना जाना बहुत लगा रहता हो। इस तरह की चीज़ें यहाँ पे हो सकती हैं। तो या तो आपके पार्टनर आपकी तरफ ट्रैवलिंग करेंगे या फिर आप अपने पार्टनर की तरफ ट्रैवलिंग करेंगे। तो आइए देखते हैं आपके पार्टनर का नेचर कैसा होगा।
नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है यहाँ पे, नाइन ऑफ सोर्ड्स की भी, यानी कि नाइट ऑफ सोर्ड्स और नाइन ऑफ सोर्ड्स दोनों ही इकट्ठे आए हैं यहाँ पे। कुछ इस तरह की एनर्जीज की बात करें, डेफिनेटली देखिए आप में से कुछ जिन भी लोगों ने इस पाइल को चुना है ना, आप बहुत पेन से तो आप गुजरे हैं अपने पास्ट के अंदर, यानी कि कुछ ना कुछ आपके साथ भी इस तरह का धोखा और इस तरह की चीज़ें हुई हैं जिसमें ना आप बहुत ज़्यादा ना दर्द में तो रहे हैं और दर्द और तकलीफ़ों से बाहर निकलने की आपने कोशिश भी की है। सेम चीज़ ना आपके पार्टनर के साथ भी रही है, यानी कि आपके पार्टनर के साथ भी कुछ ना कुछ ऐसा रहा है कि आपके पार्टनर भी ना एक पेन में रहे हैं और अपनी उन चीज़ों से बाहर निकलने की कोशिश उन्होंने भी लगातार की है, अपनी चीज़ों को बैलेंस करने की कोशिश उन्होंने लगातार की है और उन्होंने की भी है। आपके पार्टनर ना अपने दिल में ही रखते हैं अपनी बातें, बहुत जल्दी बाहर नहीं कहते, गुमसुम हो जाते हैं। आपके पार्टनर ऐसे होंगे जो एकदम से ना गुमसुम हो जाते होंगे, एकदम से या तो रूठ जाते होंगे और या फिर बात करना बंद कर देते होंगे। आप में से कुछ लोगों के लिए हो सकता है जो जानते हो उनके पार्टनर ऐसे ही हों, जो नहीं जानते हैं नहीं मिले तो आपके पार्टनर कुछ इस तरह के होंगे कि एकदम से गुमसुम हो जाया करेंगे, एकदम से बात करने बंद कर दिया करेंगे। आप लोगों की जब भी होगी ये एक ट्रेडिशनल यानी कि अरेंज मैरिज होगी, लेकिन अगर आप अपने पार्टनर को सामने से ऑफर करते हैं, ये ये लव कम अरेंज मैरिज भी हो सकती है और ये ट्रेडिशनल कार्ड है तो यहाँ पे अरेंज मैरिज भी हो सकती है। लेकिन ये आपके पार्टनर जो भी होंगे, हो सकता है आपको किसी ऐसी जगह पर मिले जहाँ पे ना आप किसी चीज़ के लिए गए हों और वहाँ पे आपको ये पसंद आ जाए या आप ये आपको पसंद आ जाए, एक दूसरे को आप पसंद आ जाएँ, तो वहाँ से भी आपकी शादी की बात बढ़ सकती है। ऐसा भी हो सकता है। आपके पार्टनर वैसे दिल के बहुत अच्छे होंगे, लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल देखा है आपके पार्टनर ने। लोग ना कुछ ऐसे रहे हैं इनके आसपास में कि लोगों ने ना इनको अकेला छोड़ा है और इनको तकलीफ़ बहुत दी है। तो जब आपकी लाइफ में आपके ये पार्टनर आए, आप इनको नहीं दीजिएगा कोई इस तरह की तकलीफ़, क्योंकि आपके पार्टनर ऑलरेडी बहुत पेन में रह चुकी हैं। अब ये अपनी लाइफ में जो चीज़ें चेंज करना चाहती हैं ना, ये चाहते हैं इनकी लाइफ में आए क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी। अगर ये मेल हैं तब भी, और अगर फीमेल होंगी तो ये बहुत खूबसूरत एनर्जी लेकर आ रही हैं, और अगर ये मेल होंगे तो इन्हें ऐसी फीमेल चाहिए अपनी लाइफ में जो क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी के क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी के साथ में आए। क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी होती है मदर वाली एनर्जी, केयरिंग शेयरिंग वाली एनर्जी। जब आप ना एक बहुत प्यार से किसी को रखते हो और आप एक यूनिवर्सल मदर होते हो, यानी कि यूनिवर्सल मदर वाली एनर्जी, तो कुछ इस तरह की एनर्जीज आपके पार्टनर आपसे एक्सपेक्ट करते हैं, या फिर आपके जो पार्टनर होंगी वो इस तरह की एनर्जी कैरी करती होंगी जो पूरे परिवार को संभालती होंगी। जैसे होता है ना अन्नपूर्णा वाली जो एनर्जी होती है, अन्नपूर्णा वाली है ये एनर्जी, माँ अन्नपूर्णा वाली एनर्जी है ये, जिसमें ना परिवार को संभाला, पालन पोषण उसका किया जाता है, कुछ इस तरह से। आपके पार्टनर अक्सर हो सकता है किसी न किसी स्ट्रगलिंग मोड में पड़ जाते हों, क्योंकि लोग इनके खिलाफ बहुत पॉलिटिक्स करते हैं। आपके पार्टनर ना गुणी हो सकते हैं, हो सकता है चीज़ों में ना ये जल्दी रिएक्ट करते हों आपके पार्टनर, लेकिन फिर ना अंदर ही अंदर परेशान हो जाते हों, हो सकता है कड़वा बोल जाते हों कभी कभी, लेकिन इस तरह के रहेंगे, मतलब कि कड़वा तो बोल जाएंगे लेकिन दिल से किसी का बुरा नहीं चाहेंगे। जैसे होता है ना कि कुछ लोग मन से भी काले हो जाते हैं, तो आपके पार्टनर मन के काले नहीं है, कभी कभी जवान कड़वी आपके पार्टनर की ज़रूर हो जाएगी, लेकिन मन से कभी किसी का बुरा नहीं चाहेंगे। आपके पार्टनर ना कुछ इस तरह की एनर्जीज कैरी करते हैं जो ना <laughs> मतलब बहुत अच्छे होते हैं ऐसे इंसान रियल में कि ना जो मुंह पे बुरा कह देते हैं, आपकी गलत बात को गलत बोल देते हैं, लेकिन दिल में उनका ना कालापन नहीं होता, वो दिल से किसी का बुरा नहीं चाहते और कहने के बाद ना अपनी ज़बान को साफ कर लेते हैं। आपके पार्टनर तो रो भी सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो देखते हैं कि आपके पार्टनर का जोडिक साइन यहाँ पे क्या हो सकता है। क्वीन ऑफ पेंटाकल्स का कार्ड है यहाँ पे, तो बहुत ही अर्थ साइन का कार्ड है, तो यही स्टेबल एनर्जी की बात करता है। ओह my god, queen of pentacles और क्वीन ऑफ कप्स दोनों का ही कार्ड आ गया है। देखिए बहुत ना क्लियर एनर्जी है यहाँ पे। क्वीन ऑफ पेंटाकल्स का कार्ड अर्थ साइन की बात करता है, वर्गो कैप्रिकॉर्न टॉरस की, और क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड बात करता है वाटर साइन की। तो ये जो वाटर साइन है इनकी कप की एनर्जी है, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस की है। हो सकता है कि आपके पार्टनर सन मून राइजिंग से इस, इस तरह के वो उनका साइन हो या फिर उनके डेट ऑफ बर्थ से हो सकता है। तो इस तरह के भी हो सकते हैं, लेकिन अदर साइन भी अगर आपकी लाइफ में आते हैं तो उनको भी कंसीडर कीजिएगा। हो सकता है कि आपको अपने पार्टनर का ये साइन पता हो और उनका उनका नाम राशि से कोई और हो, और हो सकता है कि कई लोग अपने कोई अदर नाम रख लेते हैं या फिर उन डेट ऑफ बर्थ से करते हैं, लेकिन उनकी जो नाम की राशि होती है वो अलग होती है। तो ज़रूर देख लीजिएगा कि आपके पार्टनर की किस तरह की राशि है। आइए देख लेते हैं आपके पार्टनर किस तरह के कैरियर में हो सकते हैं। यहाँ पे एट ऑफ कप्स का कार्ड है, यहाँ पे टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, यहाँ पे एट ऑफ पेंटाकल्स का कार्ड है। यहाँ पे बहुत ही मेहनती हैं आपके पार्टनर ना, कभी भी मेहनत करने से जीना चुराने वाले लोगों में है। मेहनत करते हुए में इनको कोई दिक्कत नहीं होगी, हमेशा ये मेहनती मेहनत करेंगे ही करेंगे। अपने काम में, अपनी फील्ड में एक्सपर्ट हो सकते हैं बिल्कुल। इनका कोई अपना बिजनेस भी हो सकता है, और अगर ये कोई जॉब भी कर रहे होंगे तो भी ऐसी किसी चीज़ में होंगे जो कि ना जिसमें एक ना ये लोग इनके पास आते होंगे पूछने के लिए, इनसे कुछ कहने सुनने के लिए। एक एक्सपर्ट हो सकती हैं, टीचर प्रोफेसर भी हो सकते हैं, कोई बिजनेस भी कर रहे हो सकते हैं, क्योंकि किंग ऑफ पेंटाकल्स का कार्ड है। हो सकता है कि ये लोगों को नॉलेज देते हों, कोई रिसर्च भी करते हैं, हो सकता है इन्होंने पीएचडी वगैरह भी कर रखी हो, ऐसा भी हो सकता है। बहुत ही पढ़े लिखे, एक ना विजडम कैरी करते हैं, यानी कि बहुत पढ़े लिखे और अनुभवी इंसान होंगे, ऐसे नहीं होंगे जो जिसको कोई अनुभव नहीं है, जिसको कोई ज्ञान नहीं है। और ये हमेशा अपने दो चीज़ों के बीच में ना थोड़े से कंफ्यूज रहे होंगे, अपने दो कैरियर्स के बीच में। ये आपको ये बातें बताएंगे भी, एक टाइम पीरियड के बाद ये आपसे अपनी बातें जब करेंगे तो ये आपको बताएंगे भी कि क्या चुनना चाहते थे और उन्होंने क्या चुना। जिस चीज़ को ये अपने मन से करना चाहते थे वो चीज़ ये नहीं कर पाए क्योंकि वो शायद सफल नहीं हुई, या हो सकता है कोई बिजनेस करना चाह रहे हो वो उनका तब सफल नहीं हुआ, तो इन्होंने या तो किसी और बिजनेस में ध्यान दे दिया या अपने किसी पैशन को, अपनी किसी हॉबी को ये अपने काम में लाना चाह रहे हो, वो चीज़ नहीं हुई। अपने मन की ये कुछ करना चाह रहे थे लेकिन किसी कारणवश इनके लिए वो चीज़ें नहीं हो पाई। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये किया कि इन्होंने और चीज़ों में मेहनत करनी शुरू कर दी। हालांकि ये उसमें आज भी कंफ्यूज है, इनकी वो मन की जो इच्छा है, वो पैशन है, वो कहीं ना कहीं आज भी अंदर दबा हुआ है। आपके पार्टनर एक्सपर्ट बहुत होंगे अपने किसी भी काम में, हालांकि उस काम को करने में ये बहुत खुश नहीं है, लेकिन उस काम को फिर भी ये मेहनत से करते हैं। शायद इन्होंने आज तक कभी अपने दिल की बात किसी से कही नहीं है, चाहे ये मेल है या फीमेल, कि ये करना कुछ और चाहते थे, इच्छा इनकी कुछ और थी, लेकिन करके ये कुछ और दिखा रहे हैं। आपके पार्टनर ना एक दिन लाइफ में आने वाले समय में बहुत ही ना कुछ, सॉरी फॉर द नॉइसेस, आने वाले टाइम में एक दिन आपके पार्टनर ना, कुछ लोगों, कुछ पार्टनर्स, कुछ लोगों के लिए होगा कि जो उनके पार्टनर है बहुत स्टेबल एनर्जी में जा चुके होंगे अपनी मेहनत से, और कुछ लोगों के लिए यह है कि आने वाले समय में आपके पार्टनर एक ना बहुत ही स्टेबल एनर्जी में चले जाएंगे, जिसमें लाइफ में सब कुछ होगा, एक एबंडेंस होगी, परिवार को संभालने के लिए जैसे ना कि सब कुछ भरपूर होगा और वो एक राजा की तरह बैठ के सब चीज़ों को एंजॉय करेंगे। लेकिन यहाँ तक पहुँचने के पीछे उनके जो कर्म है ना, उसका बहुत बड़ा योगदान है। बहुत ही कार्मिक पर्सन है, यानी कि अपने कर्मास पे विश्वास करते हैं। वो जो होता है ना कि किसी ने उनको पका के रोटी दे दी, उस पर नहीं, उन्होंने अपने जीवन में अपनी रोटियां खुद ही पका करना खुद ही खाई हैं, वो उन लोगों में है। तो मैं तो बहुत अप्रिशिएट करती हूँ ऐसे लोगों की एनर्जी जो अपनी लाइफ में ना बहुत मेहनत करते हैं। तो किसी तरह के आर्टिस्टिक पर्सन भी हो सकते हैं, हो सकता है इस तरह की कोई मूर्तिकार भी हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए। यहाँ पे ऐसा थॉट आ रहा था तो मैंने आपको बता दिया, इस तरह का मैसेज आ रहा था कि कोई मूर्तिकार भी हो सकती हैं, ऐसे इंसान जो कि अपने काम को बहुत ही करीने और सुंदरता से करते हैं और अपने काम में ना कभी मीन मेक नहीं निका-, निकलने का मौका देते। इस तरह की एनर्जीज हैं आपके पार्टनर की। तो आइए देखते हैं आप लोगों की मैरिज, मैरिड लाइफ किस तरह की रहेगी after marriage. Two of swords का कार्ड है यहाँ पे, फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है यहाँ पे, पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है यहाँ पे, सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे, the fool का कार्ड है यहाँ पे, फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे। तो देखिए, आप में से कुछ लोगों के लिए बिल्कुल ये हो सकता है कि आपके पास्ट के कोई इंसान हो जिनके साथ में आपका ना रिकंसिलेशन भी हो। कुछ लोगों के लिए हो सकता है, सब लोगों के साथ ये बात नहीं जाएगी। आप इनके साथ अपनी एक नई यात्रा शुरू कर सकते हैं। हो सकता है कि पास्ट में आपका इनके साथ एक ना ब्रेकअप हुआ हो या फिर आपकी और इनके बीच में एक दूरी बन गई हो। कुछ इस तरह की एनर्जीज भी हैं यहाँ पे। साथ ही साथ कुछ ऐसा रहेगा कि अगर आपका अपने पार्टनर के साथ में रिकंसिलेशन हुआ है या एक ब्रेकअप होकर फिर आपकी चीज़ें हुई हैं, तो आपकी लाइफ की एक न्यू जर्नी स्टार्ट होगी और वो आपकी मैरिज में कन्वर्ट होकर आपकी लाइफ खुशियों से भरी रहेगी। क्योंकि बहुत सारे सपने आप देखेंगे, आपके पार्टनर भी और आप भी दोनों ही ना बहुत सारे सपने अपनी मैरिड लाइफ के लिए देखते हैं और देखेंगे। कुछ हो सकता है कुछ लोग ना आपकी लाइफ के अंदर एक प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश करें और एक दूसरे के खिलाफ हो सकता है भड़काने की कोशिश करें। यहाँ पे कुछ इस तरह की एनर्जीज हैं कि कोई अदर, अदर लोग जो हैं, अदर, अ, बाहर के कुछ लोग हैं जो कि आसपास के लोग भी हो सकते हैं, बाहर के भी हो सकते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ इस तरह की चीज़ें रहेंगी जिसमें ना आप, आप लोगों को एक दूसरे के खिलाफ हो सकता है भड़काने की कोशिश की जाए। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको हो या आपके पार्टनर हो, आपको अपनी लाइफ को सही करने पे फोकस करना है। आपको उन लोगों की बातें नहीं सुननी है, ना ही इन्फ्लुएंस्ड होना है उनकी एनर्जी से, ना उनकी बातों से, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि पास्ट में भी आपके साथ में ऐसा ही हो चुका है ऑलरेडी। अगर ऐसा हो चुका है आपके साथ में तो आपको वो चीज़ें अपने साथ दोबारा रिपीट नहीं करनी है।
अगर ओवरऑल बात करें तो ओवरऑल में बात यह है कि थोड़ी सी मैच्योरिटी यहाँ पे दिखानी होगी, क्योंकि पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड यहाँ पे कहता है कि बहुत सारे सपने होते हैं चीज़ों को पूरा करने के लिए, लेकिन उनको जब पूरा करने के लिए आप एक्शन नहीं लेते तो दिक्कत होनी शुरू हो जाती है। इसलिए अपनी लाइफ में अगर कोई भी आपकी लाइफ में कोई रुकावट ऐसी आती है जिसमें आपको लगता है कि चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही हैं, वहाँ पर आपको अपनी लाइफ की एक न्यू स्टार्ट करनी चाहिए। न्यू स्टार्ट से मतलब यहाँ यानी कि रिलेशन को एक नए मोड़ और मकाम से वापस आपको शुरू कर लेना चाहिए, ना कि उसके अंदर और भी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करें। यहाँ पर बहुत ज़्यादा ना हो सकता है कि आपकी शुरुआती दौर में अपने पार्टनर से कोई पाइल वन की भी रीडिंग ना कुछ कुछ ऐसी ही थी कि शुरुआती दौर में कुछ ना कुछ डिफरेंसेस हो सकते हैं, लेकिन उसके बाद चीज़ें बहुत स्मूथ और अच्छी हो जाएंगी। यहाँ भी आपके पार्टनर से स्टार्टिंग फेज में कुछ ना कुछ हो सकता है कि मैरिज के बाद में थोड़ी सी प्रॉब्लम आप लोगों के बीच में रहे, इनके विचारों में मतभेद रह सकता है आपके, कि आपके पार्टनर कुछ कह रहे हैं और आप कुछ कह रहे हैं, लेकिन आपकी लाइफ उसके बाद एक टर्न लेगी और वो कुछ इस तरह से लेगी कि आप और आपके पार्टनर दोनों ही ना अपने रिश्ते को सही करने के लिए और सही दिशा में ले जाने के लिए ना काम करेंगे और एक्शंस लेंगे और अपनी नई जर्नी की स्टार्ट करेंगे। इनकी अपनी लाइफ को या तो आप रीस्टार्ट करेंगे किसी पुराने पार्टनर के साथ में, और अगर ये न्यू पार्टनर होंगे तो आप इनके साथ में एक ना अच्छे से रीस्टार्ट करेंगे, इनकी अपनी न्यू जर्नी की स्टार्ट अप करेंगे। शुरू में हो सकता है कुछ चीज़ों में आपके मतभेद हो, लेकिन वो भी बहुत जल्दी सुलझ जाएंगे, लेकिन ये आपको बातचीत करके ही सुलझाने होंगे। एक दूसरे को अगर आप नीचा दिखाने का या बहस करने की कोशिश करेंगे तो उससे आपका रिलेशन ही खराब होगा। तो कुछ इस तरह की एनर्जी रहने वाली है। ओवरऑल वैसे बहुत खूबसूरत एनर्जी है, क्योंकि आप लोगों के बीच में जो बहसबाजी भी अगर होगी ना किसी बात को लेके, तो उसके बाद आप ये चीज़ सीख लेंगे कि आपको वो चीज़ दोबारा नहीं करनी है और आप लोग नहीं करेंगे। यानी कि एक सबक की तरह होगी ये बहस आप लोगों के लिए, जिसमें कोई तीसरे लोग ना फ़ायदा उठाने की ये चीज़ों को ख़राब करने की कोशिश करेंगे, लेकिन कर नहीं पाएंगे, क्योंकि आप और आपके पार्टनर दोनों ही एक समझदारी दिखा के अपने रिलेशन को एकदम बचा लेंगे। तो अगर कुछ भी आपकी लाइफ में होता है, क्योंकि आप रीडिंग सुन रहे हैं, तो इस चीज़ को एकदम ठीक करने की कोशिश कीजिएगा, नहीं तो अपने पार्टनर को रीडिंग सुना दीजिएगा। तो आइए देख लेते हैं स्पिरिचुअल लेवल पे आपके पार्टनर किस तरह से वाइब्रेट करते हैं। थोड़े से कंफ्यूज टाइप के हैं आपके पार्टनर, यानी कि बहुत जल्दी ना चीज़ों में डिसाइड नहीं कर पाते। हो सकता है कि चीज़ों को डिसाइड डिसाइड करने से पहले हो सकता है जेमिनाई राशि के भी आपके पार्टनर यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहे हैं कि हो सकते हैं, मिथुन यानी कि मिथुन राशि के, क्योंकि मिथुन राशि इस तरह की एनर्जीज को कैरी करते हैं ना, जिसमें दो ऑप्शंस या दो चीज़ें होती हैं, तो वो बहुत जल्दी कंफ्यूज भी हो जाते हैं। इनकी दो ऑप्शंस में से हमेशा उनका माइंड ना कई बातों में डाइवर्ट हो जाता है कि क्या चीज़ें डिसाइड करें या क्या नहीं करें। तो कुछ इस तरह की एनर्जीज भी आपके पार्टनर की हो सकती है कि एकदम से चीज़ों में वो डिसाइड ना करें, और जब भी वो लाइफ में कुछ करने जाते हैं तो उनके सामने हमेशा दो ऑप्शंस आके खड़े हो जाते हों। वैसे आपके पार्टनर बहुत ही ना प्रैक्टिकली चीज़ों को करने की कोशिश करें, यानी कि ना उनका जो ध्यान है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल उसमें नहीं है अपनी लाइफ में। वो ना उनका क्या है, उनका मोटो कुछ इस तरह का है स्पिरिचुअल स्पिरिचुअलिटी के लिए कि अपने आप को ठीक रखो और अपने कर्म करते रहो, बाकी सब अपने आप ठीक हो जाएगा। यानी कि यहाँ देखिए किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, क्वीन ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी है। आपके पार्टनर ना बहुत ही पैसों को लेकर और जो भी थॉट्स होते हैं, इमोशनल है लेकिन पैसों को लेकर और थॉट्स को लेकर उनकी ना चीज़ें बहुत ज़्यादा, यानी कि उनके थॉट्स ना बहुत क्लियर हैं कि पहले मुझे पैसा कमाना है, उसके बाद मुझे कोई स्पिरिचुअलिटी, धार्मिक चीज़ें, ग्रंथ, सब चीज़ें बाद में आती हैं, यानी कि धर्म कर्म की बात बाद में है, पहले मैं अपने काम को सेटल करूँ, पहले मैं अपनी लाइफ को सेटल करूँ। क्योंकि ना इस चीज़ इस ये इसलिए है उनके साथ में कि उन्होंने अपनी लाइफ में ना बहुत ज़्यादा स्ट्रगल देखा है। हालांकि जिस टाइम वो स्पिरिचुअलिटी की चीज़ें करने बैठेंगे ना, उस टाइम उसको भी बहुत जल्दी कर लेंगे, क्योंकि एक ऐसे इंसान है जो कि अपने माइंड को कंट्रोल करना जानते हैं, अपने माइंड पे उनकी अथॉरिटी है, उनके माइंड को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, ना ही उस पर हावी हो सकता। अपने इमोशंस को कैसे कंट्रोल करना है आपके पार्टनर बहुत अच्छे से जानते हैं, इसलिए उनको ना कभी भी ये कहना बेकार रहेगा आपके लिए कि आप मेडिटेशन कर लो, आप ये चीज़ें पढ़ लो, आप वो वो कहेंगे पहले मैं इस चीज़ को संभाल लूँ, उसके बाद मैं कुछ और सोचने पे फोकस करूँगा। सॉरी, बहुत नॉइसेज हैं बाहर से, तो उसके लिए please I am very sorry. यहाँ पे जिन लोगों ने मिरेकल्स का कार्ड चुना है, यहाँ पे उन लोगों को ये है कि अगर आपको लगता है कि आपकी लाइफ में चीज़ें उस तरह से नहीं हो रही हैं जिस तरह से होनी चाहिए, आज या कभी भी, आपको हमेशा यूनिवर्स से मिरेकल्स की उम्मीद करनी चाहिए, इनकी प्रेयर करनी चाहिए कि आपकी लाइफ में कोई ना कोई ऐसा चमत्कार हो जिससे चीज़ें चेंज हो जाएँ। एक तो प्रेयर कीजिए और अपनी लाइफ में ना मिरेकल्स के लिए तैयार रहिए। आपकी लाइफ में जब भी, ये मैं आपको बता रही हूँ कि जब भी आपकी मैरिड लाइफ के अंदर कोई भी डाउनफॉल आ रहा होगा ना, तभी आपके लाइफ में कोई ना कोई ऐसा मिरेकल होगा जो आपको ना उन चीज़ों से बचाव देगा। स्पिरिचुअल ग्रोथ का कार्ड है, बिल्कुल आप लोग ना दोनों कुछ ऐसी एनर्जी कैरी करते हैं जो कि ना आप दोनों की स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है, और आप दोनों ही ना शायद एक जैसे ही रास्ते पे चल रहे हैं, यानी कि आप में से कुछ लोगों के साथ ऐसा भी हो सकता है कि ना आपका जो, आप भी जो हो ना, आप भी इस टाइम आपका भी फोकस अपने कैरियर पे या फाइनेंसिस पे या इस तरह की चीज़ों पे हो और स्पिरिचुअलिटी पे कम हो। आप ही चीज़ों को ना अभी सिर्फ एक चीज़ पे ही फोकस करके बैठे हैं कि आपको उन चीज़ों को वो करना है, आगे बढ़ाना है अपने फाइनेंसिस या कैरियर को, आपको स्पिरिचुअल ग्रोथ करनी है, ये आपको पता है, लेकिन जो आपके पार्टनर हैं उनके लिए चीज़ बाद में हमेशा आएगी। हो सकता है आप स्पिरिचुअलिटी में कुछ ना कुछ करते रहते हो, लेकिन आपके पार्टनर थोड़ा सा डिस्टेंस क्रिएट करके हैं, क्योंकि उन्हें पता है दुनिया की चीज़ें दुनियादारी से चलती हैं, स्पिरिचुअलिटी से नहीं चलती, इसलिए शायद वो अपनी फैमिली को, अपने आप को स्टेबल करने के लिए, अपनी लाइफ को एक अच्छा रूप देने के लिए लगातार मेहनत करते रहते हैं। तो कुछ इस तरह की एनर्जीज रहेंगी आप लोगों की। तो जरूर देखिएगा कि रीडिंग आपके लिए किस तरह से काम आ सकती है, और जब भी कोई प्रॉब्लम हो हमेशा यूनिवर्स से प्रेयर कीजिएगा कि आपके लिए कोई ना कोई मिरेकल हो और उसको, उसके लिए तैयार रहिएगा। जब तक आप तैयार नहीं होंगे तब तक आप उसे रिसीव कैसे करेंगे। आपका आने वाला समय बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all. Welcome pile three, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपकी रीडिंग में। तो आइए देख लेते हैं जिन लोगों ने भी पाइल थ्री को चुना था, यानी कि डिवाइन टाइमिंग के कार्ड को चुना था, आप लोगों के लिए किस तरह से आपके पार्टनर की मीटिंग होने वाली है या क्या क्या रहेगा आप लोगों की मीटिंग का हिसाब किताब। आइए देख लेते हैं इस रीडिंग को भी। पहला कार्ड आया है किंग ऑफ कप्स का, दूसरा कार्ड आया है सेवन ऑफ सोर्ड्स का, किंग ऑफ वॉन्ड्स का। दो किंग अपीयर हो गए हैं आपकी रीडिंग में।
फोर ऑफ सोर्ड्स का, पेज ऑफ सोर्ड्स का, सॉरी, नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो बहुत ही क्लियर एनर्जी है आपके पार्टनर के साथ में आपके लिए। ये क्रिएटिविटी की बात करते हैं कार्ड, ये बात करते हैं काम की, बात करते हैं आपके फाइनेंशियल फील्ड की, आपके कैरियर की, यानी कि आप अपने पार्टनर से किसी ऐसी जगह पे मिलेंगे जहाँ पे आपके लिए कैरियर की चीज़ें होंगी। किसी फंक्शन में भी मिल सकते हैं, किसी टूर या ट्रिप में भी मिल सकते हैं। हो सकता है आप कहीं जगह आउटिंग करने गए हों या आप किस तरह की हाइकिंग वगैरह करने गए हों जहाँ पे लोग जाते हैं, या कुछ इस तरह के लिए बाहर आप ट्रैवल करने गए हों, वहाँ पर आपके पार्टनर आपका दिल चुरा ले, कुछ इस तरह की चीज़ें यहाँ पर हो सकती हैं। बहुत ही बैलेंस्ड एनर्जी रहने वाली है, बहुत ही बहुत ही इस तरह की एनर्जी रहने वाली है ना कि एक स्टेबल एनर्जी की बात करते हैं आपके कार्ड। जिस जगह पे भी आप अपने पार्टनर से मिलेंगे वहाँ पे आपकी और आपके पार्टनर दोनों की एनर्जीज बहुत ही हाई रहेंगी। यानी कि हो सकता है किसी आप, क्योंकि यहाँ पे हॉर्स है, हो सकता है किसी हॉर्स राइडिंग के आसपास में आप लोग मिले, हो सकता है कोई वाटर वाला आप वाटर स्कीइंग वगैरह आप कुछ कर रहे हो, कोई बंजी जंपिंग वगैरह आप कर रहे हो, कुछ इस तरह की जगह पे आप हो जो कि आपको अपने दोस्तों के साथ में अपने ग्रुप में इस तरह की जगह पे आपके पार्टनर मिल सकते हैं। कोई आप लोग जैसे वाटर पार्क वगैरह में जाते हैं, कोई इस तरह की जगह पे आप कहीं हो वहाँ मिल सकते हैं, यानी कि पहाड़ों में मिल सकते हैं, पानी के पास मिल सकते हैं, हॉर्स वगैरह जहाँ पे कोई ना कोई जानवर हो वहाँ पे आपको मिल सकते हैं, कहीं आप बाहर टूर के लिए गए हों वहाँ पे आपको मिल सकते हैं। आपके पार्टनर की मीटिंग, आप से आपके पार्टनर की मीटिंग कुछ इस तरह ही होगी और किसी ऐसी जगह पे होगी जहाँ पे आपकी नींद पूरी नहीं हो रही होगी, यानी कि आप एक थकान महसूस कर रहे होंगे, मेंटली फिजिकली एग्जर्ट होंगे, थकान में होंगे और आपके पार्टनर से आपकी मुलाकात वहाँ पे होगी। आपके पार्टनर आपके पार्टनर जो इस तरह जहाँ पे भी होंगे ना आपके पार्टनर, वो इस तरह की पर्सनैलिटी कैरी करते हैं कि ना बहुत ही स्टेबल एनर्जी के पर्सन रहेंगे, अपने इमोशंस पे उनका कंट्रोल रहेगा, जो भी कुछ करेंगे एक स्टेबल माइंड से करेंगे, जिन कामों को भी वो करना चाहते हैं उनमें प्रॉपरली वो एक्शंस लेंगे और चीज़ों को सोच समझ के करने वाले हैं। आपकी मीटिंग भी बहुत अच्छी रहेगी, यानी कि आपके पार्टनर शायद आपको बहुत सारी सांत्वना देने वाले हैं या बहुत ज़्यादा ना आपको संभालने वाले हैं, कुछ इस तरह की आप लोगों की मीटिंग रहने वाली है और बहुत ही एनर्जेटिक रहेंगे आप दोनों उस मीटिंग के दौरान। हालांकि आप इंटरनली कहीं ना कहीं अपने आप को टायर्ड फील करेंगे क्योंकि एग्जर्ट हो जाएंगे शायद आप ये सारी चीज़ें करके, कुछ इस तरह के हाइकिंग वगैरह आप ये सब चीज़ें करके या कुछ भी जो भी आप वाटर एक्टिविटीज़, वाटर में एक्टिविटीज़ करेंगे उसको करके, इनकी आप जिस चीज़ों में इंजॉय करने गए हैं वहाँ पे आप थोड़ा सा थकान जरूर महसूस करेंगे, लेकिन जहाँ पे भी आप थकान महसूस करेंगे वहाँ पे आपके पार्टनर आपको मिलने वाले हैं। कुछ इस तरह की एनर्जीज रहने वाली हैं आपके पार्टनर से आपकी मीटिंग की। आप अगर किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में किसी पर्टिकुलर इंसान की तरफ देख रहे हैं ना कि यही इंसान आपका पार्टनर होना चाहिए, तो मैं यहाँ पे ना आप लोगों को एक राय ये दूंगी कि जो जिस तरह की एनर्जीज मैं यहाँ पे समझ पा रही हूँ, हो सकता है कि आप ना आपका फोकस या आपका अट्रैक्शन किसी एक ऐसे इंसान की तरफ हो जिस जिसके लिए ना आप इतना ज़्यादा परेशान हो चुके हो कि ये इंसान आपकी तरफ ध्यान नहीं देता है या इतनी बार आप इससे अपने दिल की बात कह चुके हैं और ये मेरी बात सुनता नहीं है। तो मैं आपसे एक बात कहूँगी, आप गलत जगह देख रहे हैं, आपको ना किसी और जगह देखना चाहिए। ये वो अगर आप ऐसा अगर आपके साथ ऐसा हुआ है, ये बात आपके साथ रेजोनेट करती है, तो आपके लिए ये पार्टनर नहीं है वो जो कि आपका डिवाइन पार्टनर है।
आपको इस पार्टनर के अलावा भी कुछ ऐसी ऐसे इंसान को किसी डिफरेंट डायरेक्शन से, किसी डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि जिस इंसान की तरफ आप देख रहे हैं, मुझे यहाँ पे इन कार्ड से ऐसी फीलिंग आ रही है कि आप ना थक चुके हैं, देख देख के ना एग्जर्ट हो चुके हैं ऑलरेडी। तो अगर आप ऐसा कर चुके हैं तो आपको अपना दूसरी दिशा में देखने की नीड है या फिर दूसरे इंसानों को देखने की ज़रूरत है। मे बी ये पार्टनर आपकी चीज़ों की वैल्यू नहीं कर रहा है और अगर ऐसे ये बात आपसे रेजोनेट करती है तो आप अपना समय गलत जगह वेस्ट कर रहे हैं। तो ज़रूर देखिएगा कि आपके साथ अगर ये बात रेजोनेट करती हो तो। तो कुछ इस तरह की मीटिंग्स रहने वाली हैं। और जो लोग इस तरह की चीज़ों में नहीं जाते हैं या नहीं जाएंगे तो आपके लिए ना कैरियर का ये कोई ऐसा एरिया हो सकता है, आपका कोई ऐसा ऑफिस हो सकता है जहाँ पे आप बहुत लगन या मेहनत से काम करते हो और वहाँ आपकी चीज़ को ना लोग अप्रिशिएट नहीं करते हो। यानी कि एक हो सकता है आपका बॉस आपकी चीज़ों में कमियाँ निकालता हो और हो सकता है कि एक बॉस जो आपका हो या अथॉरिटी में कोई पर्सन आपको सपोर्ट करता हो। तो अगर कुछ ऐसा होता है तो वो जगह भी आपके पार्टनर के मिलने के लिए आपकी हो सकती है कि वहाँ भी आपके पार्टनर से आपकी मीटिंग हो जाए या आपके पार्टनर ही वो इंसान हो जो कि आपको सपोर्ट करते हो। तो यहाँ पे कुछ इस तरह की एनर्जीज हैं। और हो सकता है कि आपकी लाइफ में ना कुछ ऐसी चीज़ें हों कि जब भी आप इस तरह की चीज़ों में पढ़ते हो ना या आप पढ़ें तो आप हमेशा दो ऑप्शंस में ना परेशान ही रहते हो। आइए देखते हैं आपके पार्टनर का नेचर किस तरह का रहने वाला है। वैसे आपके पार्टनर की पर्सनैलिटी बहुत अच्छी होने वाली है, यानी कि बहुत अच्छे से अपने आप को कैरी करके रखते होंगे, अपना बहुत ख्याल रखते होंगे और दूसरों के इमोशंस का भी बहुत ख्याल रखते होंगे। आपके पार्टनर ना कुछ इस तरह के रहेंगे। सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे, नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है यहाँ पे, फाइव ऑफ पेंटाकल्स का कार्ड है यहाँ पे। आपके पार्टनर ना पता कैसे भी हों, लेकिन आपके पार्टनर इस तरह के कभी नहीं होंगे कि मुसीबत में ना साथ छोड़कर भागने वालों में हों, चाहे वो मेल हो या फीमेल, ये मैटर नहीं करता। अगर आप दुखी हैं किसी बात से या आप किसी बात से दुखी होती हैं ना, तो वो बहुत बहुत जल्दी आपसे भी ज़्यादा शायद दुखी हो जाया करेंगे, क्योंकि आपके पार्टनर का ना नेचर ऐसा नहीं है कि चीज़ों चीज़ों में ना लोगों को दुख देकर वो खुश रहते हों। आपके पार्टनर जो है ना दिल से, दिल में कहीं ना कहीं ना बहुत ज़्यादा दुखी हैं, उनके पास्ट में कोई ना कोई चीज़ शायद ऐसी हो चुकी है और आपके साथ भी शायद ऐसी हो चुकी है जिसमें ना आपका भी दिल बहुत दुखा है। कोई इस तरह की एनर्जी आप कैरी कर रहे हैं कि पास्ट का जैसे रिकन्सिलेशन होता है कि रिकन्सिल करने के बाद भी, इनकी चीज़ों में रिकन्सिलेशन होने के बाद भी आपके पार्टनर ने हो सकता है आपके साथ धोखा किया हो या आपके साथ में अलग हो गए हों, या आपको ना बार बार उन चीज़ों में डिग्रेड करने की कोशिश की हो, यानी कि आपको कोई ना कोई फ़ायदा उठाने की या आपके इमोशंस का मजाक उठाने की। यहाँ पे ना बहुत ऐसी इस तरह की एनर्जीज हैं कि कोई ना दो ऑप्शंस की बात है कि आप जिस पार्टनर की तरफ भाग रहे हैं वो पार्टनर आपके लायक था ही नहीं एक्चुअली, अगर आपका उसके साथ साथ छूट चुका है तो, यानी कि अगर जा चुके हैं वो आपकी लाइफ से तो वो आपके लिए वो सही पार्टनर नहीं थे। आपके पार्टनर जो आपके Future Spouse होंगे उनका नेचर कुछ इस तरह का रहेगा कि चीज़ों में बेशक स्ट्रगल हो, लेकिन उन चीज़ों को ठीक करने के लिए वो हमेशा आगे के लिए प्रेरित रहेंगे। मे भी हो सकता है कभी कभी फाइनेंशियल प्रॉब्लम भी आप लोगों की लाइफ में आ जाए, लेकिन आपके पार्टनर का जो नेचर होगा ना वो हमेशा उनको मदद मिल जाया करेगी। मतलब वो इस तरह का भाग्य अपने साथ कैरी करते हैं कि अगर वो किसी भी उलझन में फंसेंगे तो उनको कोई ना कोई हेल्प मिल जाया करेगी और कोई ना कोई चीज़ उनको उस जगह से निकाल लिया करेगी। शायद अपने दिल की बातें दिल में ही रखेंगे, कहेंगे नहीं, कुछ इस तरह का भी नेचर उनका रहेगा कि चीज़ों में ना हो सकता है गुस्सा हो जाया करें, हो सकता है सॉरी हो सकता है जल्दी से चीज़ों अपने दिल के दिल खोल के बातें ना किया करें, हो सकता है अपने दिल में ही चीज़ें रखा करें, बात ना करें, एकदम से बात करना भी बंद कर दें, ऐसा भी हो सकता है। बहुत जल्दी रूठना मनाना हो सकता है कि चीज़ें एकदम से समझे नहीं और एकदम से चीज़ों में वो रिएक्ट कर दें। कुछ इस तरह की एनर्जी भी आपके Future Spouse कैरी करेंगे, यानी कि बहुत जल्दी जल्दी ना रूठे रूठ रूठ सकते हैं आपसे, रूठा करेंगे, मतलब बहुत जल्दी जल्दी रूठा करेंगे कि अब मुझे मनाओ, मैं रूठ गया हूँ या मैं रूठ गई हूँ, अब तुम मुझे मनाओ। तो ये आपको उनके साथ करना ही होगा क्योंकि Future Spouse होंगे आपके, तो आप कुछ नहीं कर सकते। तो ये उनके अंदर रहेगी बात और कहीं ना कहीं आप उन्हें मना भी लिया करेंगे क्योंकि कुछ ना कुछ कहने सुनने से वो मान जाया करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं रूठने की आदत उनकी होगी ही होगी कि बहुत जल्दी या तो चिढ़ जाते होंगे छोटी बातों से या फिर ना रूठ जाते होंगे। कुछ इस तरह की एनर्जीज कैरी कैरी करते हैं आपके पार्टनर। तो कोई बात नहीं, अगर ऐसी बात होगी भी तो मना लीजिएगा। लेकिन आपके पार्टनर के साथ में भी ऐसा हुआ है शायद, और आपके साथ भी ऐसा हुआ है कि सिर्फ ये आपके पार्टनर की एनर्जी नहीं लग रही है मुझे कार्ड से, ये लग रही है आपकी भी कि आपके साथ भी ना कोई ना कोई ऐसा धोखा या कुछ ऐसी चीज़ हुई है जिसमें ना बार बार आपके इमोशंस को बहुत गिरा कर ना, जैसे बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा ना गिरा कर देखा गया है, आपके इमोशंस की वैल्यू नहीं की गई है। मैं आपको सीरियसली कह रही हूँ, अगर आप किसी ऐसे इंसान की तरफ आज भी देखते हैं ना तो आपको नहीं देखना चाहिए क्योंकि वो पार्टनर वर्थ नहीं करता था। देखते हैं ज़ोडिएक साइन क्या हो सकता है आपके पार्टनर का। बहुत ही खूबसूरत कार्ड है, व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है। आपके पार्टनर पूरी क्षमता रखते हैं अपने भाग्य को बदलने की। आपके पार्टनर अपने भाग्य को बिल्कुल बदलेंगे, कोई ना कोई उनकी लाइफ में ऐसा मोड़ आएगा जिसमें वो अपने भाग्य को ना एकदम से बदल देंगे, क्योंकि आपके पार्टनर जो हैं वो ना भाग्य के भरोसे बैठने वाले व्यक्ति नहीं है, हमेशा भाग्य हमेशा नहीं बैठने वाले। इनकी थोड़े थोड़े वो भाग्य भाग्य वाली चीज़ों में विश्वास करेंगे इस तरह की चीज़ों में, लेकिन वो अपने कर्म भी करते हैं। इनकी पंडितों के पास हो सकता है, पंडितों के पास या ऐसे लोगों के पास हो जाते हैं अपनी धार्मिक आस्था के अनुसार, लेकिन पूरी तरह से उन्हीं चीज़ों पर डिपेंडेंट हो ऐसा नहीं है। वो पूछते रहते होंगे कि अब क्या हो सकता है, तब क्या हो सकता है, लेकिन वो अपने कर्मों पर विश्वास रखने वाले व्यक्तियों में से होंगे। तो अर्थ साइन की एनर्जी है यहाँ पे, तो आपके पार्टनर हो सकते हैं वर्गो, कैप्रिकॉर्न और टॉरस हो सकते हैं। व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी है यहाँ पे, तो टॉरस, लियो, स्कॉर्पियो, एक्वेरियस की एनर्जी है यहाँ पे। तो आप जरूर देखिएगा, ये सन मून राइजिंग से भी हो सकते हैं आपके पार्टनर, नाम से हो सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ से हो सकते हैं। कभी कभी किसी और का नाम कुछ और होता है, राशि में कुछ और होता है और वो लोग यूज़ कुछ और करते हैं, हो सकता है उससे भी उनका नाम चेंज होता हो, तो ये भी जरूर देख लीजिएगा। टॉरस, लियो, स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियो, एक्वेरियस और आपके पार्टनर के वर्गो, कैप्रिकॉर्न और टॉरस, इस तरह की आपके पार्टनर के ज़ोडिएक साइन यहाँ पे हो सकते हैं। कैरियर देख लेते हैं किस तरह का कैरियर हो सकता है आपके पार्टनर का। बहुत ही खूबसूरत कार्ड है, मैं तो पहले ही कह रही हूँ कि उस इंसान का कार्ड है जो कि अपना जग जीतने की हिम्मत रखता है। The chariot का कार्ड है यहाँ पे, कार्मिक, ये कार्मिक यानी कि कर्म की बात करता है, ये वॉर की बात करता है। जब इंसान एक युद्ध जीत कर अपने लिए चीज़ें ना क्रिएट करता है, अपनी उन चीज़ों को जीतता है, अपनी उन चीज़ों को बनाता है और द टावर का कार्ड है, हो सकता है आपके ना हस्बैंड जो है टूर एंड ट्रैवल्स के बिजनेस के अंदर भी हो, ऐसा भी हो सकता है। हो सकता है उनका कोई कार का शोरूम हो, कार वाले किसी बिजनेस में बिजनेस में भी हो सकते हैं, कार का कोई शोरूम भी हो सकता है, किसी इस तरह के कार के शोरूम में वो काम भी करते हो सकते हैं। इस तरह की एनर्जीज भी हैं यहाँ पे। लेकिन जिसमें भी करेंगे उन उसमें जो व्हील होते हैं, पहिए होते हैं, यात्राएँ होती हैं, वो इंपॉर्टेंट होंगी। आपके जो पार्टनर हैं, Future Spouse हैं, उनकी लाइफ में ना कैरियर जो होगा उनका व्हील के आसपास होगा, यानी कि जहाँ पे भी पहिए होंगे वहाँ पे उनका कैरियर हो सकता है। आपके पार्टनर बहुत स्टेबल एनर्जी कैरी कर रहे हैं। उन्होंने अपनी लाइफ में जितनी भी जंग जंग उन्होंने ना छेड़ रखी है और जीती अपनी जीतने की वो कोशिश कर रहे हैं ना, या अपनी लाइफ में जो भी स्ट्रगल उन्होंने देखा है। चैरियट की एनर्जी है यहाँ पे, विजेता की बात करते हैं। जब आप सब कुछ जीत कर अपने शहर में, अपने नगर में वापस आते हैं तो यहाँ पे वो अपनी लाइफ की हर उस चीज़ को बैलेंस करेंगे जो कि उनकी लाइफ में एक स्ट्रगल स्ट्रगलिंग मोड लेकर आई है। आपके पार्टनर कुछ इस तरह के हैं कि उन्होंने ना अपने आप पे बहुत सारा काम किया है, यानी कि अपनी चीज़ों को बेहतर करने के लिए, अपनी चीज़ों में ना अच्छा रिजल्ट देने के लिए आपके पार्टनर ने लगातार अपने आप पे मेहनत की है। इन चीज़ों को करने में हालांकि आपके पार्टनर की लाइफ में काफ़ी सेटबैक तो उनको लगा है, लेकिन फिर भी उन्होंने लगातार अपने आप पे काम किया है और आज इस वक्त वो ना उस मकाम पे हैं, चाहे वो मेल हैं या फीमेल, कि उन्होंने अपनी लाइफ को काफ़ी हद तक सेटल कर लिया है। एक ना सेटल्ड एनर्जी के अंदर है, यानी कि ऐसी एनर्जी नहीं है उनके कैरियर की जिसमें वो बार बार परेशान हो रहे हों या बार बार तकलीफ में जा रहे हों। इस तरह की एनर्जीज कैरी है यहाँ पे आपके पार्टनर की कि उनकी लाइफ में जो भी झटके उनको लगे हैं, जिन भी चीज़ों में उनको सेटबैक लगता है ना, उससे वो एक सबक सीख लेते हैं। हालांकि उनकी ना उनका नेचर कुछ अब इस तरह का हो सकता है कि बहुत जल्दी अपनी चीज़ें को किसी से शेयर नहीं करते, क्योंकि कुछ धोखे खा के बैठे हैं वो, चाहे उनका बिजनेस हो, काम हो, उनका ऑफिस हो सकता है, उनकी अपनी पर्सनल लाइफ हो सकती है। धोखे उन्होंने जरूर खाए हैं, लेकिन उन धोखों ने उनको सिखा दिया है कि उनको सिर्फ अपने आप पर, अपने कैरियर पर, अपनी लाइफ को सही करने पे, स्टेबल करने पे फोकस करना है और एक ना एबेंडेंस के अंदर उनको जीना है। ये चीज़ वो सीख चुके हैं। हालांकि उनका मन अंदर से इतना दुखी हो चुका है कि ना लाइफ में उन्होंने इमोशनल वाली जो चीज़ों को होता है ना बहुत पीछे छोड़ दिया है। और अगर आप इस तरह की एनर्जी कैरी कर रहे हैं तो अगर आपको लगता है कि ये रीडिंग आपके लिए हो रही है, यानी कि आपको ये नहीं लग रहा है कि आपके Future Spouse की आपकी है, तो यकीन मानिए कि वो आपके ट्विन फ्लेम हो सकते हैं, क्योंकि अक्सर ट्विन फ्लेम की जो लाइफस्टाइल होती है, लाइफ जर्नी होती है, एक जैसी होती है। तो कुछ इस तरह की भी एनर्जीज यहाँ पे हो सकती हैं। तो आपके पार्टनर जहाँ पे जो कुछ भी कर रहे हैं वो कुछ इस तरह का कर रहे हैं कि उनकी लाइफ में जो भी उन्हें सेटबैक लग रहे हैं उससे वो सीख रहे हैं। और आपके पार्टनर के आसपास व्हील बहुत होने वाले हैं, यानी कि पहिए बहुत होने वाले हैं। और कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपके पार्टनर ना जो आना जाना करते हो उसमें ना पहिए की गति से, यानी कि जैसे पहिया घूमता है ना जिस गति के साथ, तेज गति के साथ, उसी तरह से ना घूमते रहते हो, यानी कि उनका ना या तो ट्रैवलिंग बहुत होती हो या टूर का वो हो, और इस तरह का हो सकता है उनका बिजनेस भी हो। तो आइए देख लेते हैं मैरिज के बाद आप लोगों की लाइफ किस तरह की रहने वाली है, किस तरह की एनर्जीज रहेंगी आपकी। सेवन ऑफ पेंटाकल्स का कार्ड है, तो बहुत ही खूबसूरत कार्ड है। इस कार्ड में कोई ऐसी बात नहीं है जिसमें ये कहा जा रहा है कि आपको कोई परेशानी होगी। फाइनेंशियली आप लोग स्टेबल ही रहने वाले हैं। एक सोलमेट का मैं आपसे पहले ही कह रही थी, इस तरह का रिलेशन हो सकता है। एक ट्विन फ्लेम का, एक सोलमेट का रिलेशनशिप आप कैरी कर रहे हैं। बहुत अच्छे से, बहुत संभाल कर रखने वाले हैं अपने इस रिश्ते को। बहुत ही सुलझे हुए व्यक्ति होंगे आपके पार्टनर, जो कि परिवार में विश्वास करते होंगे, ट्रेडिशन में विश्वास करते होंगे, अपने परिवार को संभालने में विश्वास करते होंगे। आपकी लाइफ में जब भी कोई ऐसी चीज़ होगी जिसमें आप लोगों के बीच में अगर बनेगी नहीं, तो भी आपकी लाइफ में एक जैसे वो होता है ना, सूर्यास्त के बाद सूर्योदय होता है, वो हमेशा होगा। लेकिन फिर भी आपकी लाइफ बहुत खूबसूरत रहने वाली है, बहुत प्यार रहने वाला है। थोड़ा हाँ पेशेंस आपको जरूर रखना होगा अपनी लाइफ को सही रखने के लिए, अपनी लाइफ में एक बैलेंस रखने के लिए। पेशेंस रख के चलेंगे तो ही आपकी लाइफ सेटल और बैलेंस रहेगी। एक्शंस लेते रहिएगा, जो भी आपकी लाइफ में अपने लाइफ को सही रखने के लिए जो एक्शंस आपको लेने हैं वो आपके लिए हमेशा नीडेड रहेंगे, यानी कि उनको आपको हमेशा लेते ही रहना होगा। कभी भी आप उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं कर सकते जिससे कि ना आप उन चीज़ों को इग्नोर कर दें या आप उन चीज़ों को पीछे छोड़ दें। कुछ भी ऐसा नहीं कीजिएगा, लगातार अपने रिलेशंस पे, अपने आप पर काम करते रहेंगे तो आपकी रिलेशनशिप बहुत ही सेटल्ड रहेगा। अगर कुछ भी ऐसा होता है ना कि किसी बात से आपको दुख होता है या किसी बात से उनको तकलीफ होती है, तो भी कोशिश यही कीजिएगा कि आपकी लाइफ में ना एक आपकी लाइफ ना हमेशा ही ऐसी रहेगी एक्चुअली कि जब भी वहाँ पे कोई झगड़ा होगा, कोई पेन होगा, कोई तकलीफ होगी, वहाँ पे ना उसके बाद सब चीज़ें सेटल हो ही जाएंगी। ओवरऑल बहुत अच्छी एनर्जी है, एक ट्रेडिशनल कार्ड्स की एनर्जी है और बहुत ही ना बैलेंस्ड एनर्जी है। ये क्लियरली ये बता रही है कि आपका आपके पार्टनर के साथ में बहुत ही बैलेंस्ड रिलेशनशिप रहने वाला है। लेकिन आप किसी भी चीज़ में ऐसी जल्दबाजी नहीं कीजिएगा, अपने पार्टनर से किसी जल्दबाजी की एक्सपेक्टेशंस नहीं कीजिएगा। अपने पार्टनर को ना, अपने पार्टनर को और अपने रिलेशन को सही होने का और सही रखने का ना मौका दीजिएगा। यानी कि आप जल्दी से किसी रिजल्ट की उम्मीद नहीं कीजिएगा कि आज ये कहा है और कल वो हो जाए। थोड़ा सा पेशेंस रख के आप अपने पार्टनर के साथ में चलेंगे तो अच्छा रहेगा। ये देखेंगे हम कि वो स्पिरिचुअल लेवल पे किस तरह से वाइब्रेट करते हैं। आपके पर्सन बहुत ही स्पिरिचुअल ना, बहुत ही स्पिरिचुअली ना अवेक हैं, यानी कि वो अपनी कुछ लाइफ के लर्निंग लेसन्स तो बहुत स्ट्रांगली यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं। स्टेबल एनर्जी है आपके पार्टनर की स्पिरिचुअलिटी के मामले में। एक्शंस लेते रहते हैं इनकी, बिल्कुल वो कोई ना कोई मेडिटेशन करते रहते हैं। न्यू सोल तो एकदम नहीं है, पूरी तरह से ओल्ड सोल भी नहीं है आपके पार्टनर, कहीं ना कहीं ओल्ड और न्यू सोल के बीच की एनर्जी है यहाँ पे इनके, लेकिन विजडम कैरी करते हैं, बहुत अच्छा विजडम है उनके पास में, ज्ञान है उनको सभी चीज़ों का, बहुत सारी चीज़ें वो देख चुके हैं, बहुत सारी चीज़ों में अपने आप को बैलेंस कर चुके हैं। हो सकता है मेडिटेशन वगैरह वो करते जरूर हों या उनको कोई ना कोई इंट्यूशंस उनकी स्ट्रॉन्ग बहुत ज़्यादा होती हों, उनको बार बार कोई इस तरह के मैसेजेस आते हों, कोई इस तरह की गाइडेंस आती हो जिसमें ना वो बहुत जल्दी चीज़ों को समझ जाते हों या उनको मैसेजेस मिल जाते हों, इस तरह की एनर्जीज हैं यहाँ पे। उनका बृहस्पति भी हो सकता है बहुत स्ट्रॉन्ग हो और उनका ज्ञान बहुत है यहाँ पे, उनको बृहस्पति उनका स्ट्रांग हो सकता है, या बृहस्पतिवार के दिन वो व्रत वगैरह आप में से कुछ लोगों के पार्टनर ने हो सकता है रखा हो। तो यहाँ पे जिस तरह की एनर्जीज हैं ये क्लियरली बता रही हैं कि आपके पार्टनर स्पिरिचुअल लेवल पे काफ़ी हाई होंगे और अपनी आपको ना लगातार आगे बढ़ाने के लिए कुछ ना कुछ करते रहते होंगे। कुछ इस तरह की एनर्जीज हैं यहाँ पे और बहुत ही खूबसूरत एनर्जी है, स्टेबल एनर्जीज हैं, अपने आप पे लगातार काम करने की एनर्जी है। और आप में से कुछ लोगों के जो पार्टनर होंगे ना उनका कुंडलिनी जागरण भी यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि हो गया होगा। डिवाइन टाइमिंग का आपके लिए मैसेज है जो आपने चुना है। ये कार्ड क्लियरली ना ये बता रहा है आपको कि आपकी लाइफ में जो कुछ भी होता है, अगर आपको, जैसे कि मैंने आपको पहले ही कहा था कि अगर आपको लगता है जिस इंसान की तरफ आप ध्यान दे रहे हैं वो इंसान ना आपके लिए है नहीं, तो आपको उसकी तरफ ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए और आपको ना आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। अपने आप को थोड़ा सा बैलेंस करके चलने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। फ्रेंडशिप का मैसेज है यहाँ पे, तो आप में से कुछ लोगों के लिए फ्रेंडशिप बिल्कुल इंपॉर्टेंट हो सकती है और आपके लिए फ्रीडम का मैसेज है यहाँ पे। आपको रियल में कुछ चीज़ों से फ्री होने की नीड है। अगर आप चाहते हैं कि आपके Future Spouse का रिलेशन अच्छा चले, आपके ना देखिए आपको ना उसमें आप, आपके रिलेशन में भी आपको एक फ्रीडम रहेगी, दोस्त भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, यानी कि आसपास के लोगों से भी आपकी मुलाकात बातचीत होती रहेगी, अच्छा पारिवारिक माहौल आपका होगा। लेकिन यहाँ पे अगर आपके, आपकी लाइफ में कोई भी ऐसी चीज़ है ना जिसमें आपको ये लगता है कि आप उसमें फंसे हुए हैं या पुरानी एनर्जीज में ही रह रहे हैं, तो यहाँ पे आपको उन चीज़ों से निकलने की नीड है, या आप एक ही इंसान पे अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं और वहाँ से आपको कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको उस चीज़ से फ्रीडम पा लेनी चाहिए और आपको उन चीज़ों से आगे निकल जाना चाहिए। तो ज़रूर देखिएगा कि रीडिंग आपसे किस तरह से रेजोनेट करती है और आप अपने लिए आगे क्या क्या चीज़ों के लिए तैयारी कर सकते हैं। आपका आने वाला समय बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all.